तो सबसे पहले हम बात करेंगे mtar टेक्नोलॉजी के बारे में। सो mtar टेक्नोलॉजी की बात करें तो फिर से स्टॉक में एक तरफा हमें गिरावट और एक तरफा गिरावट ही देखने को मिल रहा है। अगर हम कल के दिन की भी बात करें तो लगभग हमें हाफ परसेंट के आसपास की गिरावट देखने को मिला था। बाकी पिछले पाँच दिन की बात करें, पाँच साढ़े पाँच परसेंट डाउन। फर्स्ट जनवरी से देखोगे तो लगभग आपको सेवनटीन परसेंट तक गिरावट देखने को मिलेगा। और सिक्स मंथ की परफॉर्मेंस को देखोगे तो सिक्स मंथ में दोस्तों थर्टी से लेके थर्टी फाइव परसेंट तक आपको करेक्शन देखने को मिल जाएगा, वो भी एक तरफा आपको गिरावट। तो इतने बड़े गिरावट के पीछे का रीज़न क्या है, खास करके एक तरफा गिरावट के पीछे का रीज़न? तो रीज़न बहुत सिंपल है, क्योंकि इस रीज़न को मैं बहुत पहले बहुत बार कवर कर चुका हूँ कि इसके पीछे का दो मेन रीज़न है। पहले रीज़न की बात करें कि कंपनी के नंबर लगातार पिछले दो क्वार्टर से कंपनी के जो नंबर है हमें बहुत ही ख़राब देखने को मिल रहा है। उसके बाद भी एक तो नंबर बहुत ख़राब है, उसके बाद भी जो मैनेजमेंट के गाइडेंस निकल के आ रहे हैं कि जितना ख़राब नंबर हमने अभी देखा उससे भी ज़्यादा ख़राब नंबर हमें आने वाले क्वार्टर में भी देखने को मिल सकता है। और जो गाइडेंस मैनेजमेंट दे रहे हैं कि हाँ हमारे इस प्रकार के ख़राब नंबर आए, बट अगली बार जो नंबर आएंगे वो और ख़राब होंगे। बट जो एक्चुअल में जब नंबर आते हैं तो जितना मैनेजमेंट ने गाइडेंस दिया था कि इतने ख़राब नंबर आ सकता है, मान लो मैनेजमेंट का मैनेजमेंट ने कहा था कि हमारे जो नंबर है सौ करोड़ के, मतलब हंड्रेड करोड़ के इनकम आने वाले हैं। जब एक्चुअल में नंबर आ रहे हैं दोस्तों हमें वो हंड्रेड के एट्टी के आसपास देखने को मिल रहे हैं। एक तो गाइडेंस उन्होंने बहुत कट किया कि इतने ख़राब नंबर आएंगे सौ के आसपास, बट एक्चुअल में जब नंबर आ रहे हैं वो उससे भी ख़राब, तो डबल झटके लगते देखने को मिले, जिनके चलते स्टॉक बीस पच्चीस परसेंट गिरावट होने के बाद भी नंबर आने के बाद स्टॉक में और भी फर्दर करेक्शन देखने को मिला, जिनके चलते स्टॉक में जितना गिरावट होना चाहिए था एक्चुअल में उससे ज़्यादा हमें गिरावट देखने को मिले और वो प्रेशर अभी तक हमें कंटिन्यू देखने को मिले। हाँ, और स्टॉक में जो और भी आपको प्रेशर ज़्यादा कंटिन्यू देखने को मिल रहे हैं उसके पीछे का और एक रीज़न है, और वो रीज़न दोस्तों लगातार म्यूचुअल फंड के साइड से आपको सेलिंग देखने को मिल रहे हैं। अगर आप पिछले पाँच मंथ के म्यूचुअल फंड के परफॉर्मेंस को देखोगे तो आप देख सकते हो उसमें से पाँच में से पाँच मंथ आपको म्यूचुअल फंड के साइड से आपको सेलिंग ही देखने को मिल जाएगा हर बार। अगर आप दिसंबर को देखोगे, जनवरी को देखोगे या फेब मंथ को भी देखोगे तो भी आपको म्यूचुअल फंड के साइड से इनमें गिरावट या फिर बिकवाली देखने को मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली म्यूचुअल फंड भी एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी स्टॉक को अप्स एंड डाउन्स कराने के लिए। तो एक तो स्टॉक में लगातार दो मतलब नंबर के चलते स्टॉक में प्रेशर बना हो, ऊपर से अगर म्यूचुअल फंड भी लगातार स्टॉक में बिकवाली करेगा तो ये प्रेशर हमें और भी कंटिन्यू देखने को मिल जाते हैं। तो ये जो गिरावट स्टॉक में लगातार हो रहा है तो स्टॉक कहाँ पे आके रुक सकता है, क्या इसके बाद भी स्टॉक में और भी गिरावट आ सकता है? अगर आ सकता है तो स्टॉक कहाँ तक गिर सकता है? क्योंकि वैसे देखा जाए स्टॉक एक तो लगातार स्टॉक में गिरावट हो एक तरफा और thirty five percent stock already correction हो चुका है, तो क्या इसके बाद भी स्टॉक में और भी फर्दर गिरावट आएगा? अगर आएगा तो स्टॉक कहाँ तक गिर सकता है और क्यों गिर सकता है? और उसी के साथ किसी के पास अगर ये स्टॉक है, किसी ने टॉप पे बाय किया एकदम टॉप पे और थर्टी से लेकर थर्टी फाइव परसेंट ऑलरेडी उनके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक लॉसेस दे रहे हैं, तो क्या उनको अभी लॉस बुक करके निकल जाना चाहिए या फिर जो गिरावट उनका भी मिल रहा है इस गिरावट का फायदा उठा के उनको एवरेज करके चलना चाहिए? उसी के साथ किसी के पास है नहीं तो थर्टी फाइव परसेंट डिस्काउंट में तो क्या ऐसे स्टॉक में फ्रेश बाय करना सही रहेगा या फिर थोड़ा सा वेट करके जाना चाहिए? सारे पॉइंट का हम स्टेप बाय स्टेप ज़रूर कवर करने की कोशिश करेंगे, बट उससे पहले अगर हम कंपनी से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट की बात करें तो जैसे कि कंपनी के मैनेजमेंट के साइड से कुछ इंपॉर्टेंट गाइडेंस, जो कि सबसे पहले हमने देखा कि कंपनी के जो इस क्वार्टर वन और क्वार्टर टू और क्वार्टर थ्री के जो नंबर हमें देखने को मिला बहुत ही ख़राब देखने को मिला और मैनेजमेंट ने गाइडेंस भी दिया कि हमारे नंबर आपको आने वाले टाइम में भी ख़राब ही देखने को मिलेगा। तो ये भी चीज़ें उन्होंने यहाँ पे भी मेंशन किया कि कंपनी के आपको इनकम में इस फाइनेंशियल ईयर में 26% के डाउनफॉल देखने को मिलेगा और उसके पीछे का रीज़न भी उन्होंने मेंशन किया due to supply chain issue के चलते। और ये इनकम आपको एफ आई ट्वेंटी फोर तक आपको सिक्स टेन करोड़ के आसपास देखने को मिल जाएगा। लेकिन उन्होंने कहा कि ये हमारे सिर्फ और सिर्फ एफ आई ट्वेंटी फाइव फोर के हिसाब से, बट अगर हम थोड़ा नेक्स्ट ईयर की बात करें, जो ये जो क्वार्टर फोर के नंबर आएंगे उसके बाद जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होगा एफ आई ट्वेंटी फाइव, उसमें कंपनी के परफॉर्मेंस कैसे रहने वाले हैं वो भी चीज़ उन्होंने मेंशन किया। जैसे कि आप देख सकते हो कि कंपनी के जो एफ आई ट्वेंटी फाइव में जो कंपनी के इनकम रहने वाले हैं तो वो एंटिसिपेट करके चल रहे हैं कि उनके इनकम में 45 से लेके आपको 50% के शानदार ग्रोथ देखने को मिल सकता है, जो कि एक बहुत ही शानदार ग्रोथ। बाकी ऑर्डर बुक की बात करें तो उसमें भी आपको 264 करोड़ के ऑर्डर बुक देखने को मिल सकता है। बाकी और भी कुछ ऑर्डर बात करें तो वो भी आपको 144 से 185 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा। बाकी कंपनी का जो एक इंपॉर्टेंट सेगमेंट है यानी कि जो क्लीन एनर्जी सेगमेंट है उसमें भी वो एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं कि लगभग 400 से लेके 425 करोड़ के आसपास भी कंपनी का ऑर्डर, ये मतलब इस सेगमेंट से कंपनी अच्छे खासे कंट्रीब्यूट आपको करते हुए देखने को मिल सकता है। वो कब? नेक्स्ट ईयर। तो जो भी मैनेजमेंट, अ, एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं वो इस फाइनेंस ईयर में आपको कुछ भी कंपनी के नंबर खास देखने को नहीं मिलेगा, कुछ भी इंप्रेसिव नंबर देखने को नहीं मिलेगा। यानी कि क्वार्टर फोर के नंबर भी जो आने वाले नेक्स्ट क्वार्टर फोर के नंबर, वो भी आपको इसी प्रकार के खराब या फिर म्यूटेड ग्रो-, ग्रोथ देखने को मिलेगा। कंपनी के एक्चुअल में जो नंबर में कमबैक आने वाला है या ग्रोथ में कमबैक आने वाले, ओवरऑल नंबर में कमबैक आने वाले, स्टॉक प्राइस में कमबैक आने वाले, वो आपको एफ आई नेक्स्ट ईयर यानी कि एफ आई ट्वेंटी फाइव से देखने को मिलेगा। लेकिन कंपनी की बात करें तो जैसे मैं आपको बार बार रिपीट कर चुका हूँ, कंपनी बहुत सॉलिड है। मतलब कंपनी के सबसे बड़े जो पिलर है कंपनी के बिजनेस, कंपनी रिस्की ज़रूर है बट जैसे कहते हैं ना कि कंपनी के पिलर अगर स्ट्रॉन्ग होता है, बिजनेस अगर कमाल के होता है, यूनिक टाइप का होता है, फ्यूचर ओरिएंटेड होता है, तो डेफिनेटली हम उस स्टॉक में आराम से बने रह सकते हैं। तो कंपनी आप देख सकते हो कि न्यूक्लियर में काम करता है, स्पेस डिफेंस में काम करते हैं, क्लीन एनर्जी में काम करते हैं, इंजीनियरिंग में काम करता है। तो हर एक सेगमेंट में चारों के चारों जो सेगमेंट है जिनमें कंपनी के काम करता है, चारों के चारों खास करके बहुत ही यूनिक सेगमेंट है और एक फ्यूचर ओरिएंटेड सेगमेंट है, जो कि अभी तक तो अच्छे कर ही रहे, फ्यूचर में और भी कमाल परफॉर्मेंस आपको देते हुए देखने को मिल सकता है। बाकी कंपनी के और एक प्लस पॉइंट जो कि भाई इनकी क्लाइंट, किसी भी कंपनी के क्लाइंट जो होता है अगर वो जितने बड़े-बड़े क्लाइंट रहेंगे, जितने पॉपुलर क्लाइंट रहेंगे, उतने उस कंपनी के लिए बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। तो अगर आप इसके क्लाइंट को देखोगे तो आपको मैक्सिमम सरकारी कंपनी देखने को मिल जाएगा, जो कि मैं बहुत बार रिपीट कर चुका हूँ। इसरो की बात करें, डी आर डी ओ की बात करें, एच एल वेल, मतलब भारत डायनेमिक, हर एक आपको बड़े-बड़े संस्थाएं इनके क्लाइंट देखने को मिल जाएगा।
सो ओवरऑल बात करें तो mtar technology एक बहुत ही शानदार कंपनी, खास करके फ्यूचर के हिसाब से। तो इसलिए मैं आपको बार बार बोल चुका हूँ, जब ये स्टॉक हाल ही में आपने देखा होगा सत्रह सौ को नंबर के बाद एक ही दिन में सत्रह सौ के लेवल को भी ब्रेक कर दिया था, सत्रह सौ पचास को। तब मैंने एक पॉइंट कहा था कि बाय करना चाहिए, उसके बाद जब कम बैक आ रहा था तो क्या बाय करना चाहिए, मैंने कहा था बिल्कुल भी बाय नहीं करना है। क्यों? उसके बाद स्टॉक ने दो हज़ार को भी ब्रेक किया था, तभी मैंने कहा था कि as a fresh buy buy मत करो, और अगर आपको एवरेज करना है तो भी फिलहाल रुक जाओ, क्योंकि अगर आपको बाय करना ही है तो आपको क्वार्टर क्वार्टर फोर के जो नंबर आ जाएगा उसके बाद जो मैनेजमेंट के गाइडेंस रहेगा उस गाइडेंस को देखने के बाद ही आपको फ्रेश बाइंग या फिर एवरेज करना है। क्योंकि ये जो तेजी है ये तेजी साथ से आपको टिकते हुए देखने को नहीं मिलेगा। उसके पीछे का रीज़न है कि भाई मैनेजमेंट ने खुद बोल दिया कि एक जो क्वार्टर फोर के नंबर भी आने वाले वो भी हमें खराब ही देखने को मिलेगा। एक्चुअल में जो कंपनी के नंबर में कम बैक आएगा वो दोस्तों आपको एफ आई ट्वेंटी फाइव से देखने को मिलेगा, और तो जब नंबर में आपको एफ आई ट्वेंटी फाइव से कम बैक देखने को मिलेगा तो स्टॉक प्राइस में भी ऐसे ही कम बैक देखने को, तभी आपको कम बैक देखने को मिलेगा। बट ओवरऑल जैसे मैं आपको बार बार बोल चुका हूँ कंपनी जो है अभी अभी लिस्ट होगा दो हज़ार इक्कीस में, बाईस, तेईस और अभी मार्च आएगा तो चौबीस, तीन साल तो ठीक है, तीन साल में एट्टी परसेंट बीच में कमाल के प्रॉफिट बना था दो सौ ढाई सौ परसेंट के। बट बाजार में तो यही रिस्क की पॉइंट है भाई कि अगर आपको लंबी पारी खेलना है, बहुत बड़े रिटर्न आप एक्सपेक्ट करके चलते हो कि आपको पाँच सौ हज़ार परसेंट रिटर्न आप बनाना चाहते हो, तो उसमें इस प्रकार के छोटे मोटे आपको गिरावट इस प्रकार के अप्स एंड डाउन देखने को मिलेगा। ऊपर से ये छोटी कंपनी है, पर जैसे कि अगर किसी ने टॉप पे बाय किया शॉर्ट टाइम के लिए अगर आप सोच रहे हो तो आपको आपके लेवल तक आने के लिए बहुत डिफिकल्ट हो सकता है। बट अगर आपका विजन लॉन्ग टाइम का है तो लंबी अवधि में आप इसमें ज़रूर बने रह सकते हो। ये भी एक स्टॉक है और एक हैप्पीएस्ट माइंड, दोनों को कवर करते हो कि दोनों कंपनी लंबी अवधि में बहुत कमाल के प्रॉफिट दे सकता है। तो अच्छी कंपनी है, बस इतना ही कहना चाहूँगा। अगर आपके पास है तो फिलहाल के हिसाब से जब तक एफ आई ट्वेंटी फाइव नहीं आता तब तक स्टॉक में बहुत बड़ा रिकवरी आना और उस तेज़ी को सस्टेन करना इस स्टॉक के लिए, इस कंपनी के लिए बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है। तो कंपनी फ्यूचर ओरिएंटेड है, तो अगर आपके पास है दोस्तों, कंपनी के विजन बहुत कमाल के है, फ्यूचर बहुत कमाल के है, और जैसे मैंने कहा कि इसके बिजनेस मॉडल और भी कमाल के है, तो है आपके पास, आप बिंदास बने रहना। अगर आपके पास है नहीं तो डिस्काउंट को देख के अभी फ्रेश बाय मत करो। अगर इसने इस लेवल को ब्रेक कर दिया, जैसे मैंने कहा कि ये जो जिस लेवल पे इसने क्लोजिंग दिया ऑलरेडी थर्टी फाइव परसेंट डाउन है, ये अठारह सौ के लेवल, इसके बाद एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, मतलब ये उन्नीस सौ के लेवल इंपॉर्टेंट लेवल को उसने ब्रेक डाउन कर दिया। अब और एक सपोर्ट लेवल है जो कि सत्रह सौ पचास के, जो कि इससे पहले ब्रेक किया था बट उसके ऊपर फिर से उसने क्लोजिंग दे दिया। तो अगर इस बार ब्रेक कर देता है और उसके नीचे वो क्लोजिंग देता है, ट्रेड करता है, तो माइट भी आपको और भी दस या बारह परसेंट के एक्स्ट्रा करेक्शन देखने को मिल सकता है स्टॉक टॉप लेवल से थर्टी फाइव परसेंट गिरने के बाद भी। तो इसीलिए डिस्काउंट को देख के मत जाओ, गिरने के लिए स्टॉक में और भी फर्दर गिरावट आ सकता है। तो अगर आपके पास है, बार बार रिपीट करो, अगर आपके पास है टॉप पे बाय किया आपने जल्दबाजी में, एक ही बार में बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट किया, अगर आप बोलते हो मैं लंबी टाइम के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ तो लॉस में भी स्टॉक को होल्ड करके चलना। अगर आपके पास है नहीं या फिर फ्रेश बाय करना चाहते हो या एवरेज करना चाहते हो तो फिलहाल होल्ड कर लो जब तक कंपनी क्यू फोर के नंबर नहीं आता है। उसके बाद मैनेजमेंट के गाइडेंस नहीं आता है, मैनेजमेंट किस प्रकार के गाइडेंस दे रहा है। ऐसे नहीं कि क्यू फोर के नंबर आने के बाद बोलते हैं नहीं हमारे जो एफ आई ट्वेंटी फाइव रहेगा उसमें भी दो क्वार्टर खराब नंबर आने वाले, तो स्टॉक में फिर से गिरावट आएगा।
तो इसलिए मैनेजमेंट की गाइडेंस भी बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, क्योंकि कंपनी में क्या चल रहा है ये सिर्फ और सिर्फ कंपनी के मैनेजमेंट को ही पता है। तो इसलिए क्वार्टर फोर के नंबर आने दो, क्योंकि उन्होंने सिर्फ इतना गाइडेंस कहा था कि क्वार्टर फोर के नंबर थे कि हमारे नंबर खराब आने वाले F I twenty five four तक। तो एफ आई ट्वेंटी फोर तो यानी कि और एक क्वार्टर बा, बाकी है एफ क्वार्टर फोर, तो क्वार्टर फोर के नंबर आ जाएगा तो क्लैरिटी हमें मिल जाएगा कि इसके बाद जो नंबर आने वाले हैं एफ आई ट्वेंटी फाइव से, उसमें कंपनी के नंबर परफॉर्मेंस किस प्रकार के रहने वाले हैं। तो इसीलिए एज अ फ्रेज बायर और एवरेज तो अभी फिलहाल रुक जाओ, थोड़े से की फोर के नंबर तक आने दो। अगर आप नंबर को देख के मैनेजमेंट को गाइडेंस को देख के जाओगे तो ये आपके लिए बहुत ही सेफली साबित हो सकता है। अदरवाइज कोई टॉप पे है तो आप लॉस में भी स्टॉक को लंबे अवधि के लिए होल्ड करके चल सकते हो। अगला स्टॉक की बात करें same K P I T technology, अगर हम इसकी बात करें तो कल के दिन भी नियर बाय पौने एक परसेंट गिरावट देखने को मिला था और जो क्लोजिंग दिया है वो भी पंद्रह सौ के इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे। और इस स्टॉक भी पिछले कुछ दिनों से एक अच्छे खासे प्रेशर दिखा रहे हैं, लगभग रफली देखोगे तो बारह तेरह परसेंट, एग्जैक्टली देखोगे तो पंद्रह परसेंट के आपको ऊपर ही देखने को मिलेगा। और एक चीज़ मैंने इससे पहले भी कहा था, कोई कंपनी कितनी भी कमाल क्यों ना हो, आज नहीं तो कल आपको मौका वो ज़रूर देगा। और फाइनली जो लेवल में आपको बार बार बोलता था कि ये स्टॉक आपको एक, एक टाइम पे पंद्रह सौ के आसपास वो ज़रूर देखने को मिलेगा, तो सेम आपको मतलब अभी पंद्रह सौ के नीचे देखने को मिल रहा है। तो देखो अगर आप अभी किसी को एंट्री लेना है तो आप ले सकते हो। अगर ये आपको ये कंपनी अच्छी लगती है, लॉन्ग टाइम के हिसाब से बिजनेस अच्छे लगते हैं, तो पंद्रह परसेंट के डिस्काउंट में ऐसे सपोर्ट लेवल पे चाहो तो छोटा सा एक स्टॉल में से, ज़्यादा नहीं, क्योंकि स्टॉक इतना भागा पाँच पाँच साल में तेरह सौ तेरह सौ परसेंट और ऊपर से छोटी कंपनी है तो इतना भागा है, तो आप चाहो तो इससे पंद्रह परसेंट डिस्काउंट में एक स्टॉल में लगाने के लिए काफ़ी है। मैक्सिमम सारे पैसे मत लगाना स्टॉक में, क्योंकि गिरने के लिए कंपनी और भी गिर सकता है। मान लो क्यू फोर के नंबर खराब आता है, क्योंकि इनकी वैल्यूएशन ही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। अगर इनको वैल्यूएशन को इस तेजी को मेंटेन रखना है तो कंपनी को क्वार्टर फोर के नंबर भी कमाल के दिखाने पड़ेंगे। अगर एक बार भी नंबर खराब दिखा दे तो इजीली स्टॉक में और भी पंद्रह परसेंट गिरा है ना, गिरने के लिए इस लेवल से भी और भी तीस परसेंट गिर सकता है, जो कि यहाँ पे गिरा था फिफ्टी परसेंट। तो इसलिए अभी जाना चाहते हो तो एक स्टॉल से शुरुआत करो, बाकी स्टॉल में छोड़ दो, ताकि और भी अगर गिरावट हो तो उस गिरावट का फायदा उठा के चल सकते हो। और एक इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग स्टॉक की बात करें तो एफएल इंडिया लिमिटेड एक बहुत ही शानदार, एक बहुत ही कमाल की कंपनी है। हाँ, बट जिन्होंने यहाँ पे बाय किया आज से पौने तीन साल पहले, उनके लिए खराब स्टॉक है। पर जैसे मैं बार बार बोल चुका हूँ, डेली बेसिस पे कोई भी स्टॉक आपको परफॉर्मेंस या फिर रिटर्न बना के नहीं देगा। अच्छे स्टॉक से रहोगे तो अल्टीमेटली लंबी अवधि होल्ड करोगे तो ऐसे बड़े रिटर्न का आप हकदार बन ही जाओगे। तो हाँ, तीन पौने तीन साल से डिसअपॉइंटिंग ज़रूर किया है, कभी तेजी आते हैं फिर गिरावट, फिर तेजी फिर गिरावट। बट अगर आपके पास है अच्छी कंपनी, जब तक इन्फ्लेशन के चलते इनके भी बिजनेस में बहुत बड़ा इंपैक्ट पड़ा है, तो जब रेट कट स्टार्ट हो जाएगा उसके बाद धीमे धीमे इसके भी बिजनेस में आपको बहुत अच्छे खासे रिकवरी देखने को मिल जाएगा। तो तब तक अगर आपके पास है बिंदास बने रह सकते हो, और आपके पास है नहीं और कोई mid cap small cap company के बारे में सोच रहे हो तो आप एफएल इंडिया के बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। एक तो तीन साल से एक कंसोलिडेशन में है, एक अच्छी, और ऊपर से 25% के डिस्काउंट में भी है। सिर्फ डिस्काउंट में मिल रहा है इसके लिए तो बाय मत करो, बट कंपनी बहुत इंटरेस्टिंग है, फ्यूचर में और भी कमाल की ग्रोथ ये दिखा सकते हैं, यानी कि फ्यूचर ओरिएंटेड बिजनेस मॉडल है। तो अगर आप चाहो कोई small cap mid cap risky company ढूंढ ही रहे हो तो आप इसके बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो। और एक चीज़ मैंने कहा कि जब भी कोई स्टॉक गिरने के बाद साल दो साल स्टॉक चलता नहीं है, नॉर्मल गिरावट के बाद तब एंट्री लेना होता है, ताकि जब स्टॉक रॉकेट बन जाएगा तब तो हर कोई खरीदने आ जाएगा। तो अगर आप चाहो तो इसके बारे में ज़रूर विचार कर सकते हो।